हेलो पीपल, सभी को नमस्कार, केमचो, केमोनाची, सस्रियकाल ये वीडियो बनाने का एक special purpose था मेरा आजकल हमारी ममी, पापा, अंकल, आंटी इन सब को या तो हम आइफोन गिफ्ट करना चाते हैं या फिर वो खुद आइफोन खरीदना चाते हैं लेकिन आइफोन इतने complicated phones हो चुके हैं कि उनको समझना और उनके functions को समझना थोड़ा सा मुश्किल पड़ता है तभी वे हमारे पास आते हैं पूछने के लिए कि इस function को कैसे use करें, phone को कैसे on करें, कैसे off करें लेकिन हमारी भी life इतनी busy हो चुकी, हमारी schedule इतने busy हो चुकी है कि हम उनको time नहीं दे पाते हैं तभी मैंने सूचा कि इस video को बनाया जाए जिसमें हम कुछ basic functions कवर करेंगे ये video आप सिर्फ उनको जाके दिखाएं और सिंसे हिंदी में है, कुछ age groups, कुछ लोग इसको ज्यादा अच्छी तरह से समझ पाएंगे उनको ये video दिखाएं और उनको इस iPhone के functions को use करने का enjoyment लेने दीजिए तो सबसे पहले हम बात करेंगे iPhone के physical features की iPhone का सबसे important key है ये home button हम जब इस home button को click करते हैं तो ये phone sleep mode से बाहर आ जाता है और कुछ second तक इस phone की screen sleep mode से बाहर रहती है before ये बंद हो जाए वापस इन्ही कुछ seconds में हमको इसको slide करना है so that ये iPhone स्टार्ट हो सके right side प हम देखे हैं तो एक power button है जिसको click करने से ये phone वापस sleep mode में चला जाता है उसी के नीचे एक system एक SIM tray है इसको निकाल के आप इसके अंगर एक SIM card एक nano SIM card लोड कर सकते हैं ये अगर आपको थोड़ा सा अगर complicated लगे तो आपके जो service providers है Vodafone, Airtel ये आपको इसमें मदद कर सकते हैं लेफ साइट पे जो तीन कीज है पहला है volume down उसके उपर है volume up की और उसके उपर है एक silent mode आप इसको जब कोई back side इसकी देखे हम तो इसकी एक camera है flash है which is used for आपके कुछ भी photographs video निकालने के लिए नीचे अगर हम आते हैं तो आपका इधर speaker है इस तरफ आपके microphone आप डाल सकते हैं कुछ music सुनने के लिए और यह जो की है यह जो स्विच है इस फॉर चार्जिंग पॉर्ट तो यह हो गया आपके physical features of the iPhone फोन स्टार्ट करते हैं हम home screen में enter होते हैं हम सबसे पहले दम settings discuss करेंगे settings जैसे हम enter करते हैं आपका एक airplane mode है इसको आप click करने से यह phone airplane mode में चला जाता है जिसका मतलब यह है कि आप इसको phone को इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं इसको internet इसका calling सब कुछ ही बंद हो जाता है next है wifi वाइफाई पर हम जब click करते हैं अभी फिलाले मेरे wifi पर connected है लेकिन आप जैसे इसको on ये off करते हैं तो यह wifi को आप आपकी जो घर पर जो router है उसके साथ इसको connect कर सकते हैं for internet usage next है आपका bluetooth function bluetooth में आप इसको अपने car के साथ connect कर सकते हैं अपने earphones के साथ connect कर सकते हैं अपने smart watches के साथ कुछ smart apple smart watch उनके साथ connect कर सकते हैं उसका ये bluetooth का on off feature है mobile data में एंटर करते हैं इससे ये आपके service provider का इसको on off करने के लिए ये key दिया गया है यहाँ पर ये off हो गया और ये इसको on हो गया ये same function ये same style on off की हर एक function में रहेगी personal hotspot, carriers, notifications इसमें मैं अभी detail में नहीं जाओंगा क्योंकि कुछ ज़्यादा ही complicated हो जाएगा फिर हम सिधा जाएंगे control center में control center ये वो function है जिसमें आप अगर जैसे मेरा ये access on lock screen ये on है ये off हो गया ये on हो गया इसका function ये है कि जब मैं कोई भी app में क्या main screen में या कहीं पे भी हूँ मैं नीचे से इसको drag करके इस control center को उपर ला सकता हूँ और यहाँ पर में मेरे सारे shortcuts है मेरा जैसे airplane mode में directly दर से on off कर सकता हूँ मेरे wifi on off कर सकता हूँ मेरा bluetooth on off कर सकता हूँ मेरा screen brightness यहां से change हो सकता है then I have a flashlight यहां पर flashlight on off हो सकती है clock है calculator है camera है तो यह function जैसे आपको settings में नहीं जाना हो और आपको सीधा बहार से अगर इसको access करना हो तो उसके लिए यह function helpful रहेगा do not disturb there are times जब हमारे हम लोग को नहीं चाहिए इस time पर हमको कोई call कर सके तो उसमें आप यह तो आप time schedule set कर सकते हो जैसे मैंने set किया 12 a.m. से 8.30 a.m. इस बीच में मुझे सिर्फ मेरे favorites phone कर सकते हैं और कोई भी phone नहीं कर सकता और वो favorites मैं यहां से set कर सकता हूँ अगर मुझे time set नहीं करना है मेरा time vary करता रहता है तो मैं इसको manually on off भी कर सकता हूँ जैसे यह मेरा do not disturb on होता है आप देखेंगे उपर एक moon का sign रहता है which shows that key phone do not disturb mode में चला गया है general again हम ज्यादा cover नहीं करेंगी यहां पर क्योंकि it is थोड़ा यह और ज्यादा complicated function है display and brightness भी हमको जाने की जरुत नहीं क्योंकि हमने जो control center हमने drag किया था वहीं से हम अपना brightness adjust कर सकते हैं wallpaper sounds important है again हम अपनी कौन सी ringtone set करना चाहते हैं आप sounds में आईए ringtone को click कीजिए and you can select a wide range of ringtones from here यह आपकी ringtones है जो iPhone ने अंदर set करके दिये आप कोई भी ringtone पे आप जाहिए और उसी ringtone पे आप click करेंगे तो वह ringtone set हो जाएगी आपकी and then you can exit from going back ringer का alerts का volume आप increase or decrease कर सकते हैं यहां से by holding them and sliding them vibrate on ring मैंने चालू रखा है क्योंकि कितनी बार मेरे pockets में होता है phone तो मुझे easy रहता है to feel the vibration and know touch id and passcode आप अपना set कर सकते हैं like मैंने अभी तो on off रखा हुआ है लेकिन आप अपना जैसे add a fingerprint करेंगे उसमें आप अपना touch id and passcode enter कर सकते हैं जो आपको phone को on off करने के लिए help करेगा again यह function iPhone 5s और 6s में ही है उसके पहले के phones में functions नहीं है but मैं इसको cover उन्हीं points को cover कर रहा हूँ जो सारे phones में applicable और common है anyway so next है आपका battery function यह आप low power mode usually off रहता है आप जैसे आप इसको on करते हैं तो आपका battery usage काफी improve हो जाता है आप इसको ज्यादा देर तक इसकी battery utilize कर सकते हैं next function हम जाएंगे messages में मैंने कुछ function miss किया क्योंकि वो first video के लिए कुछ ज्यादा ही complicated हो सकता है इसलिए messages में हम जाएंगे यह बहुत important function है सबसे पहले आपको option मिलेगा i message का जिसको आप toggle कर सकते हैं on और off में इस i message का benefit यह है कि आप iPhone से iPhone calls अगर आपके पास 3G Wi-Fi है तो आप without any extra SMS charges आप एक दूसरे को SMS कर सकते हैं इस i message को आप जैसे activate करेंगे तो कुछ functions कुछ screen पर कुछ important messages आएंगे जो आपको fulfill करने हैं इसके बाद आप exit करिये and again मैंने कुछ functions इधर हैं जो मैं omit कर रहा हूँ यहाँ पर so that यह video ज्यादा complicated ना हो जाए so coming back to our home screen मैंने home button बताया और यह phone home screen पर आ गया आपको उपर left side पर extreme left पर आपको अपना signal strength दिखेगा आपके service provider का next to that आपका Wi-Fi connectivity दिखेगा फिर आपका बीच में time है उसके बाद एक चोटा से arrow है जो आपका location बताता है फिर एक alarm का एक diagram है उसका मतला भी है कि मैंने को alarm set करके रखा है and 100% आपकी battery अभी 100% चल रही है under that आप देखेंगे messages icon है जो click करने से आपको messages में लेके जाता है on the right hand side on the top you will see a pen button यह pen button को अब जैसे click करते हैं तो आपको इधर new message का screen खुल जाता है आप इधर कोई भी number dial करिए two में उसके बाद यहाँ पे नीचे click करिए and you can type your message here इसके बाद आप इसको send कर सकते हैं on your right side आपको एक send का option दिखेगा वो आप send कीजे तो यह message deliver हो जाएगा home button दबाने से हम वापस home screen पे आ जाएंगे next जो function है इसमें वो है calendar calendar में आप जैसे open करते हैं तो आपको आपका calendar दिखता है जहां पर अपने meetings schedule सब प्लस sign दबा के set कर सकते हैं again home button दबा के आप home screen पे जाएंगे next function है camera का जब हम इस camera को click करते हैं तभी हमको इस camera activate हो जाती है आप इस button को white चु नीचे button है center में इसको click करते हूँ आप जैसी करोगे तो यह picture निकाल लेता है इसको आप slide करोगे तो आपका video चालो हो जाएगा वापस slide करोगे तो photos आ जाएंगे वापस दूसरे भी functions है जो हम again इदर omit कर रहा हूँ home button पे click करने से वापस home screen पे आज जितने भी आपने click किये हैं camera में photos उस सब आपके इस photo application में आप देख सकते हैं clock उसके बाद safari safari आप जैसे खोलेंगे तो आपको इदर search और enter website name आएगा जहां पे आपको click करना है यहां आप अपना कोई भी website डालिये and go तब इस website को open कर सकते हैं safari basically iphone का खुद का application है जो website को use करने के लिए ऐसे browser function करता है next आपके notes है आपको अगर कुछ important notes लेने हो कुछ आप बूल जाते हो तो आप कही note कर देना है so that आपको future में याद रहे तो यहां पे आप जैसे खोलेंगे आपको नीचे right hand side एक pen दिख रहा है यह आप click करिए and then अपना जो भी message है इसको type करके done कर दीजिए and उपर जो आप arrow देखेंगे उस पर आप click करोगे तो यह वापस आ जाएगा next है reminders आपको अगर कुछ ऐसे reminders set करने हो जैसे मैंने set किया हुआ है मुझे कुछ account close करना है तो अब जैसे आपका यह काम हो जाता है आप इस circle को click कर दीजे so that यह reminder से हट जाता है so for example make video तो मैंने यह make video किया और यह return click किया तो मेरा यह reminder set हो गया अगर यह मेरा काम complete हो जाता है तो मुझे इसको circle पर click करूँगा तो यह complete हो जाएगा उसके बाद हम जाते हैं music में music में आप अपना जो भी music loaded है इस phone में या फिर अगर आप इसमें load करना चाहते हैं तो यह आप इसमें कुछ music जो copy आप इसमें करेंगे through iTunes आपके laptop के तुरू वो सब इसमें आ जाएंगे जो आप play करगे यहाँ पे आप सुन सकते हैं जैसे मेरा यह first album है उसके बाद जो में एक play mode आपने देखा होगा यह जब click करेंगे तो आपका यह music चालो हो जाएगा App Store, iTunes App Store, iTunes again इतना important नहीं रहेगा initial use के लिए App Store आपके जितने भी applications आप download करने चाहते हैं जैसे यह सब applications है यह सब आप App Store में जाके purchase कर सकते हैं या फिर खरीच सकते हैं डाउनलोड कर सकते हैं बाकी Google Maps, Chrome यह सब तो मैंने डाउनलोड किया है आप की personal choice के हिसाब से अपने application decide कर सकते हो settings हम cover कर चुके हैं mails basically आपके कुछ भी अगर mails बेजना आप खोली है mails को यहाँ पे again जो pen है उस पे click कीजिए and then you write your two message subject and you आपका email लिखके send कर दीजिए next function है हमारा phone जो सबसे important use है phone का तो जैसे आप phone पे click करेंगे यहां पे आप अपना जो भी number है वो डाइल कर सकते हैं and उसके बाद आप इस green button को डाइल करेंगे so you can place your call and उसके बाद last हम cover करेंगे contacts को इसको आप जैसे आते हो इधर तो आप अपने contacts को save कर सकते हो इस plus sign को add करने से आप सारे details इसमें भर सकते हो and then आप done कर दीजे थाके contact create हो जाए आप इन contacts को आप यहां से भी आप डाइल कर सकते हो इस contact के अंदर जाने के बाद you can dial from there also आप जैसे कोई number पे touch करोगे तो वो number डाइल हो जाएगा well यह होगे हमारे कुछ basic चीजों का बाकी आप जितने applications जैसे मैंने load किये जितने applications आप load करते जाओगे उतने आप applications इस phone में utilize कर सकते हो I hope मैंने एक basic function के लिए जितने requirements हो सब cover किये हैं अगर आपको यह video अच्छा लगा हो तो please like केजिए and इस type के और videos देखने के लिए हमारे channel को subscribe कीजिए thank you very much लिए वेझ नवाराए प्रेखने डा beet करेंघ यह टो भोगा हो तो वे बता क 집 कर दाई यह